देखिए क्वेश्चन ये कह रहे हैं कि उनचास लीटर दूध के एक घोल में तिरसठ परसेंट दूध है तो दूध की जो कंसंट्रेशन है उसको सेवेंटी परसेंट करने के लिए दूध में घोल में कितना दूध मिलाया जाएगा। टोटल हम सबसे पहले दूध का जो मात्रा है वो हमें निकालना होगा तो उनचास इंटू सिक्सटी थ्री अपॉन में सौ, ये रहा वो दूध का मात्रा। इसमें हम मान के चलिए एक लीटर जो है वो दूध मिला रहे हैं और हमें टोटल जो मात्रा है उसमें भी एक लीटर मिलाना होगा, तभी तो कंसंट्रेशन सेवेंटी परसेंट होगा। तो उनचास प्लस एक्स हमें लाना कितना है सेवेंटी परसेंट, यानी कि सेवन बाई टेन के रेशियो में लाना है। देखिए यहाँ पर आप इस इस पॉइंट को अगर सोल्व करने लगे तो फिर ज़्यादा आप प्रॉब्लम में आ जाएँगे। इससे पहले जैसे जैसे चल रहा है चीज़ें वैसे ही आप चलने दीजिए। अब देखिए इसमें जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, उनचास इंटू सिक्सटी थ्री और ये हो जाएगा प्लस का सौ एक्स होगा ना, प्लस का सौ एक्स, प्लस का सौ एक्स और बटे में देखिए ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, दस को यहाँ से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये कितना हो जाएगा उनचास into sixty three into ten plus ten x upon में कितना हो जाएगा सौ, और ये जाएगा उधर तो हो जाएगा उनचास इंटू सेवन, उनचास into seven plus seven x हो जाएगा। इसके बाद देखिए ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर देखिए दस जो है यहाँ पर जाएगा और फिर इसमें मल्टीप्लाई भी होगा। तो यहाँ पर क्या हम लिख सकते हैं इसको, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं उनचास इंटू सिक्सटी थ्री और फिर प्लस में इसको हम लिख सकते हैं सौ एक्स, और फिर यहाँ पर क्या हम लिख सकते हैं उनचास into seven into ten plus में सत्तर एक्स। अब देखिए सत्तर को हम इधर लाएंगे तो ये तीस एक्स बनेगा, तीस एक्स बनेगा ना, तीस एक्स बनेगा, मैं लिख देता हूँ। इसको जब उधर लाएंगे तो इसमें से इस वाले, इस वाले वैल्यू में से माइनस होगा, तो उनचास इंटू सात हम जब करेंगे तो कितना सात के क्यूब होता है तीन सौ तैंतालीस। आपको थोड़ा सा भी कैलकुलेशन से घबराना नहीं है। देखिए यहाँ पर भी हम तिरसठ को ब्रेक कर सकते हैं सात इंटू नौ के टर्म में, सात उनचास इंटू सात के हुए तीन सौ तैंतालीस हो जाएगा, यहाँ पर भी थ्री फोर्टी थ्री और इंटू ये हो जाएगा कितना आपका नौ। अब यहाँ से देखिए थ्री फोर्टी थ्री हम यहाँ से कॉमन लेंगे तो दस माइनस नौ बच जाएगा और यहाँ से निकल के आ जाएगा थ्री फोर्टी थ्री तीस एक्स इक्वल्स टू। अब यहाँ से एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा आपका, x equals to, x equals to हो जाएगा आपका थ्री फोर थ्री अपॉन में थर्टी, यानी कि इलेवन सही थर्टीन अपॉन में थर्टी, इतना लीटर आपको दूध मिलाना होगा। सो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। कहीं पर भी आपको कैलकुलेशन, देखिए आप अगर यहाँ पर कैलकुलेट करने लगे तो फिर आप फंस जाएंगे, फिर आप फंस जाएंगे। आप कहाँ गुना कीजिएगा, कहाँ माइनस कीजिएगा, प्लस कीजिएगा। इससे बोले जो जैसे जैसे चीज़ें चल रही है वैसे वैसे आप अंत तक चलिए।